पात्र एक injection लगाने से आपकी calcium की कमी हमेशा के लिए दूर हो सकती है तो guys calcium का हमारी body के लिए बहुत ज़्यादा important role होता है calcium हमारी body में एक minerals है जो बहुत ज़्यादा ज़र्णी होता है और सबसे दुखी बात ही है कि हमारे body जो होता है calcium खुद नहीं बनाता है हमें calcium जो होता है बहुत से लेना पड़ता है food के जरिया से ले सकते हैं medicines आते हैं injection हो गएरे पर आते हैं कई तरी पर sources आते हैं calcium हमारी जो हड्याँ होती है bones होती है उचको strong रतने में मदद करती है यानि जिससे हड्याँ बहुत ज़्यादा strong रहे factor होने का डर ना रहे लेकिं जब हमारे बोड़ी में calcium होगए रहे कि कमी देखने को मिलती है तो हमारा जो हड्यां फैक्चर होता है वह बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है जिससे टोटने का डर रह जाता है और कई बार होता भी है है एक्चिल में जिनकी बोड़ी में बहुत ज़्यादा कैल्चिम होता है पट कैल्चिम आपकी बोड़ी के लिए साथ साथ कई तरगी का और भी फाइल बंद करती है इस वीडियो के बारे में आपको बताने वाले हैं जो आपकी कैल्चिम की पूर्ती हमेशा के लिए कर दे क्यों अच्छी लगी तो लाइक भी जरूर करती जीगा इंद्वाइस इंजिक्शन के बारे में हम बात कर रहे हैं वह आता है कैल्चिम संडोज इस परकार से आपको देखने को मिलने वाला है बेसिकली 95 रुपीस का आपको साथ के फार्मा की दरफ से देखने को मिल जाता ह है इस इंजिक्शन में आपको दो होते हैं वह देखने को मिल जाते जिसमें आपको मिल जाता है कैल्सियम ग्लुकोनेट दूसरा मिल जाता है आपका कैल्सियम ग्लुकोनेट क्या काम करता है या आपके कैल्सियम की लेवल को बढ़ाने में मद करता है कैल्सियम मेंदल्स होत है और यह कैलस्यम को ज़ादा पढ़ाने के लिए कैलिश्यम को इस ट्रोर इस्टोर रखने के लिए हेल्प करने में मदब करता है यह इंजिक्शन आपको इस परकार से मेडिकल्स में इजली मिल जाएगा और इस इंजिक्शन को IM and IV दोनों परकार से यूज किया जा सकता है ब बाद ही आपको injection होगे रहागा यूज करना चाहिए वैसे इसके साथ बोलियों का भी यूज किया जा सकता है इसके best benefits क्या होता है calcium की कमी को दूर करता है साथ between D की कमी को भी दूर करने में मलद करता है and hyperkalemia की condition में भी इसका यूज कर जाता है hyperkalemia क्या होता है basically blood में potassium की मातर ज में इस injection का यूज करते जैसे osteoarthritis हो गया osteomyelasia हो गया ऐसी condition में इस injection में ज्यादा यूज किया जाता है यानि एक परकार से समझे तो आपके bone को strong रखने के लिए best injection होता है आपका जो calcium sandos के नाम से में जाता है इसको doctor की देखरेक में यूज करना चाहिए and without doctor cancer के विल्कुल यूज ना करना चाहिए so guys यह था कुछ आज का वीडियो जो आपके calcium की problems को दूर करने में बहुत ज्यादा मद करेगा यह injection so video अच्छा लगा so like जिरू करें share जिरू करें doubts है comments बोसुने जरूरी कर बता है and अगर आपने कभी यह injection use किया है अपना review जिरूर शेयर करें comments में so मिलत अपने next video के साथ जय हैं जय बारत